मम्मी भूख लगा है बेटा बनाने के लिए तो कुछ भी नहीं है मैं जा रही हूँ काम पे आते समय कुछ खाने के लिए लेकर आऊँ बेटा तुम अपना ख्या रखना मैं जा रही हूँ एक काम करती हूँ यह थोड़ा सा अपने बेटी के लिए रख लेती हूँ अरे नहीं नहीं यह गलत है सीला यह क्या कर रही हो तुम कुछ नहीं मालकिन इसे मैं डब्बे में रख रही थी सीला सुनो जी मालकिन बोलिये मेरे घर मेहमान आने वाले हैं खाना थोड़ा जादे बना देना चीला सुनो मैं तुम्हें बताना भूल गई अन्यों का आना कैंसील हो गया ना सारा खाना तो मैं अकेली खान नहीं पाओंगly यह काम करो यह खाना अपने घर ले जाओ इतने मेरी बेटी का हो जाएगा बेटा ये देख मैं तेरे लिए क्याल आई हूँ सोजा मेरी बेटी छोटी मेरे पास क्या है कि मैं तुमें कपड़ा उड़ा हूँ एक काम कर तुम यही पर उको मैं किसी से गरम कपड़ा मांगे लाता हूँ बेटा ये स्वेटर पुराना हो गया इसे निकाल दो और ये नया लाई हूँ लो इसे पहलो दीदी आपके पास कोई गरम कपड़ा हो तो मुझे देदीजे मेरी बेहन को बहुत तेज ठन लग रहा है अरे पकड़ो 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 चोटी मैं तुम्हारे ले गरम कपड़ा ले क्या हो लो पहन लो मुझे मत मारिये मेरे बेहन को ठंडा लग रहा था इसलिए मैं सोटेल लेके भागा अरे नहीं नहीं भी आ डरिये मत मैं आपको कुछ नहीं करूंगी आप मेरे साथ मेरे घर चरिये में पहर काम करेगा वहीं पे रहिए आपका बहुत बहुत धन्नेवाद दीदी मां हम लोग व को अश्पिटल कब जएंगी मैं जाना रुपार बेन काम करने द Amanda घान कि तुम्हें दुम्हें ले जाऊंगी और तब तक मैं काम करके आँगी तो मैं उन्हें दवा के लिए लिए जाऊंगी है में इल्ट simple कि एल्ट सभा में दूसरे में काम करके पैसे कठ्ठ्थे करूंगी तब तक मेरे बेटे का हालत और खराब हो जाएगा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या गरू भगवान सुनो भग तुमारे पास एक जादी पत्थर रखा हुआ है उसे तुम कुछ भी मांग सकती हो अरे ये पत्थर तो कितना तेज चमक रहा है हे जादी पत्थर मेरे बेटे का हालत बहुत खराव उसके लाज के लिए कुछ पैसे दे अरे इतने सारे पैसे आ गए हे जादी पत्थर जैसे तुमने मेरी मदद की वसे तुम किसी और की मदद करने चले जाओ जैश्री कृष्णा अच्छा तो तुम्हे खाना चाहिए अच्छा तुम रुको मैं भी ले कराती हूँ अरे वो और अतंदर चलेगा इस बच्चो को फिटनाप कर लेता हूँ ए छोड़ो मेरी बैंड को चोड़ो मेरी बैंड को अरे बेटा तुम रोग क्यों रहे हो ये छोटी कहां है और ये भी खारी कहां चला गया मम्मी वो जो भी खारी था ना वो छोटी को उठा ले गया क्या बेटा ये ले पकाड़ तो यही रहना मैं अभी आती हूँ अरे बिखारी मेरे बेटी को कहां लेके चला गया है काना जी मेरे बेटी की रच्छा करिए उसे मेरे पास वापस ला दीजिए मैं इस बच्चे का आखे और किड्नी निकाल के अपने मालिक को दे दूँगा जिससे मुझे लाखो रुपए मिल जाएगा उससे मेरी पूरी जिन्दगी बदल जाएगी और ये लड़की कहां चली गए अरे बेटा तू आ गई जैस्री क्रिश्ना